नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं आज के Current Affairs के बारे में, और आज है 4 जून 2019। तो आज हम देखेंगे 4 जून का Current Affairs. इससे पहले दोस्तों एक क्वेश्चन देख लेते हैं जो कल वाली वीडियो में हमने आपसे पूछा था, उसका आंसर क्या होगा। तो कल वाली वीडियो के क्वेश्चन का आंसर क्या होगा दोस्तों, तो वह है क्वेश्चन था नए नौसेना प्रमुख किसे बनाया गया है। तो नए नौसेना प्रमुख जिन्होंने 1 तारीख को शपथ ली है, 1 जून को शपथ ली है, वह किसे बनाया गया है? तो वह बनाया गया दोस्तों करमबीर सिंह को। तो अभी वर्तमान में नौसेना प्रमुख कौन हो गए? करमबीर सिंह वर्तमान नौसेना प्रमुख हो गए। इससे पहले थे एडमिरल सुनील लांबा, जिन्होंने 30 मई को अपना कार्यकाल समाप्त होने पर उन्हें पद छोड़ दिया था। तो करमबीर सिंह अभी वर्तमान हमारे नौसेना प्रमुख हो गए। अब देखते हैं दोस्तों आज का Current Affairs. इससे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों आप वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है Current Affairs का, तो वह क्वेश्चन है दोस्तों, अल सल्वाडोर के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो अल सल्वाडोर के राष्ट्रपति के रूप में हाल ही में दोस्तों नायाब बुकेले ने शपथ ली है। तो नायाब बुकेले कौन है? तो नीचे फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये है नायाब बुकेले, जिन्होंने हाल ही में राष्ट्रपति की शपथ ली है। तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो मध्य अमेरिकी देश है एक अल सल्वाडोर, जिसमें नायाब बुकेले ने राष्ट्र के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। बुकेले को सैन साल्वाडोर शहर में नेशनल असेंबली के अध्यक्ष के द्वारा शपथ दिलवाई गई है। दोस्तों बुकेले जो है नायाब बुकेले हैं, उनको फरवरी में एक वामपंथी पूर्व गुरिल्ला साल्वाडोर सांचेज सेरेन के बाद में इस पद के लिए चुना गया है। दोस्तों सैन साल्वाडोर अल साल्वाडोर की राजधानी कहाँ है? सैन साल्वाडोर है। था अल साल्वाडोर है, उसकी मुद्रा क्या है? उसकी मुद्रा है यूनाइटेड स्टेट स्टेटस डॉलर इसकी मुद्रा है। तो ये था दोस्तों पहले क्वेश्चन के बारे में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में किस बैंक ने बैंक ऑन व्हील्स सेवा शुरू की है? तो किस बैंक ने की है? तो बैंक ऑन व्हील्स की सेवा की शुरुआत की दोस्तों इंडियन ओवरसीज बैंक ने, यानी I O B Indian Overseas Bank ने बैंक्स ऑन व्हील सेवा की शुरुआत की है। तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो इंडियन ओवरसीज बैंक है, पहले इसके बारे में देख लेते हैं। ये फोटो में आपको इंडियन ओवरसीज बैंक दिखाई दे रहा है। तो ये इंडियन ओवरसीज बैंक का लोगो हो गया। तो इसके बारे में जानते हैं तो इसकी स्थापना कब हुई, तो इसके वर्तमान एमडी और सीईओ कौन है। तो इंडियन ओवरसीज बैंक के इसके एमडी और सीईओ दोस्तों कर्णम शेखर और मुख्यालय है इसका चेन्नई में। और इस बैंक की स्थापना दोस्तों 10 फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना की गई थी। अब जानते हैं क्वेश्चन के बारे में जानकारी। दोस्तों जो बैंक ऑन व्हील सेवा शुरू की है उसके बारे में देखते हैं। तो इंडियन ओवरसीज बैंक ने घोषणा की है कि उन्होंने विजयवाड़ा अथवा तमिलनाडु, यानी विजयवाड़ा उसके अलावा तमिलनाडु और केरल के चौदह जिलों में बैंक ऑन व्हील्स की सुविधा शुरुआत की है। जो मोबाइल वैन सुविधा को जनता को विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों को मुख्य जिलों के चिन्हित करने स्थानों पर आसानी से डोर स्टेप बैंकिंग सुविधा उपलब्ध करवाना इसका मुख्य उद्देश्य है। यानी बैंक ऑन व्हील्स का मुख्य उद्देश्य है कि इन चौदह जिलों में जो बैंक की एक वाहन जाएगा वो घर घर जाकर अपने जो कस्टमर है उनका खाता खोलेगा, उनको पैसे देगा, जो भी बैंक संबंधी कार्य है वो घर पर ही कर देगा। इसे बैंक ऑन व्हील्स नाम दिया गया है। दोस्तों खाता खोलने, सामाजिक सुरक्षा योजना में ग्राहकों का नामांकन करने, पासबुक प्रिंट करने तथा अन्य वित्तीय समावेशन गतिविधियों जैसे सेवाओं का ख्याल रखने के लिए एक समर्पित बैंकिंग संवाददाता वैन वाहन के अंदर एक माइक्रो एटीएम प्रदान किया जाएगा। तो ये था दोस्तों क्वेश्चन के बारे में जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, air chief marshal Birender Singh Dhanoa चार दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर किस देश के लिए रवाना हुए हैं? तो किस देश के लिए रवाना हुए हैं? तो जो एयर चीफ मार्शल है वीरेंद्र सिंह धनोआ है वह स्वीडन की यात्रा पर चार दिवसीय यात्रा पर रवाना हुए हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वीडन इसका राइट आंसर हो गया। तो इसका देखते हैं दोस्तों, ये फोटो में आपको air marshal B S Dhanoa दिखाई दे रहे हैं। तो स्वीडन गए तो स्वीडन के बारे में जानते हैं। तो स्वीडन की राजधानी कहाँ है? तो स्टॉकहोम है स्वीडन की वर्तमान राजधानी। मुद्रा क्या है? क्रोना है स्वीडन की मुद्रा। तब प्रधानमंत्री कौन है स्वीडन के? स्वीडन के प्रधानमंत्री कौन है? स्टीफन लोफेन है स्वीडन के वर्तमान प्रधानमंत्री। अब जानते हैं दोस्तों, यात्रा पर गए हैं चार दिवसीय यात्रा पर, उसका उद्देश्य क्या है? जो बी एस धनोआ है, एयर मार्शल चीफ हैं, वह दोस्तों विभिन्न परिचालन और प्रशिक्षण इकाइयों का दौरा करेंगे वहां पर, और साथ ही स्वीडिश वायुसेना के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ अन्य लोगों के साथ बातचीत करेंगे। यह यात्रा दोस्तों रक्षा सहयोग के लिए एक प्रेरणा प्रदान करेगी तथा वायुसेनाओं के बीच अधिक से अधिक संपर्क और सहयोग का मार्ग प्रशस्त करेगी। यह संबंधों को भी मजबूत करेगी और दोनों वायुसेनाओं के बीच उत्पादक आदान प्रदान में सहभागिता को सक्षम करना इसका यात्रा का मुख्य उद्देश्य है। तो चार दिवसीय यात्रा पर कर्नल बी जो बी एस धनोआ है, air chief marshal B S Dhanoa है, वो स्वीडन गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में तेलंगाना गठन दिवस कब मनाया गया है या तेलंगाना दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में दोस्तों तेलंगाना दिवस मनाया गया है, वह दो जून को मनाया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? दो जून को प्रतिवर्ष तेलंगाना का गठन दिवस मनाया गया है। क्यों मनाया जाता है दोस्तों दो जून को ही? क्योंकि दो जून 2014 को तेलंगाना का गठन किया गया था, इस कारण तेलंगाना गठन दिवस दो जून को मनाया जाता है। तो जानते हैं दोस्तों तेलंगाना के बारे में, ये भारत का मैप आपको दिखाई दे रहा है। इस मैप में ये यहाँ पर दोस्तों आंध्र प्रदेश के से अलग होकर राज्य बना था तेलंगाना। तो ये जो रेड दिखाई दे रहा है यह है तेलंगाना। तेलंगाना की राजधानी कहाँ है दोस्तों? तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद होगी। तेलंगाना का सबसे बड़ा शहर भी हैदराबाद हो गया। दोस्तों इसकी जनसंख्या है, ये आपको दिखाई पड़ रही है जनसंख्या। इसके अलावा जिले कितने हैं? इकतीस जिले हैं। इसके अलावा दोस्तों और जानकारी देखते हैं, इसकी राजभाषा क्या है? तेलुगु और उर्दू तेलंगाना की वर्तमान जो राजभाषा है। इसका गठन दोस्तों आपको अभी बताया, दो जून दो हज़ार चौदह को तेलंगाना का गठन हुआ था। वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो इक्काडू श्रीनिवासन लक्ष्मी नरसिम्हन यानी ई एस एल नरसिंहन इसके वर्तमान राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री कौन हो गए? के चंद्रशेखर राव हैं, ये मुख्यमंत्री हैं। इसमें दोस्तों विधानमंडल या द्विसदनीय व्यवस्था है, विधानमंडल है और विधान सभा और विधान परिषद दोनों हैं। तो विधान परिषद में चालीस सीटें हैं, जबकि विधानसभा में एक सौ उन्नीस सीटें हैं। तो भारतीय संसद में दोस्तों राज्यसभा की सात सीटें तथा लोकसभा की सत्रह सीटें तेल, तेलंगाना से आती हैं। तो ये जानकारी दोस्तों तेलंगाना के बारे में। तेलंगाना गठन दिवस दोस्तों हर वर्ष दो जून को तेलंगाना राज्य के गठन पर मनाया जाता है। इस अवसर पर जिलों में दोस्तों औपचारिक कार्यक्रमों के साथ इसका आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के नए एडवोकेट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है या महाधिवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो छत्तीसगढ़ के जो नए एडवोकेट जनरल या महाधिवक्ता नियुक्त किए गए हैं वो कौन है दोस्तों? वो है सतीश चंद्र वर्मा। तो नीचे फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये है सतीश चंद्र वर्मा, जिन्हें छत्तीसगढ़ का नया एडवोकेट जनरल नियुक्त किया गया है। तो ये सतीश चंद्र वर्मा है, तो इनके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो बात छत्तीसगढ़ की है, छत्तीसगढ़ के बारे में जानते हैं। छत्तीसगढ़ का गठन कब हुआ? एक नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग होकर एक राज्य बना था जिसका नाम था छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000 को इसका गठन हुआ था। दोस्तों राजधानी कहाँ है? इसकी राजधानी है रायपुर। मुख्यमंत्री कौन है? तो भूपेश बघेल है इसके वर्तमान मुख्यमंत्री। था राज्यपाल कौन दोस्तों? तो आनंदीबेन पटेल इसकी वर्तमान राज्यपाल है छत्तीसगढ़ की। अब जानते हैं महाधिवक्ता के बारे में या एडवोकेट जनरल के बारे में। दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार ने तत्काल प्रभाव से एक नए महाधिवक्ता सतीश चंद्र वर्मा को कनक तिवारी के स्थान पर नियुक्त किया है। दोस्तों भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के खंड एक के द्वारा प्रदान की गई शक्तियों के अभ्यास में छत्तीसगढ़ के राज्यपाल ने सतीश जो सतीश चंद्र वर्मा है उन्हें छत्तीसगढ़ के अतिरिक्त महाधिवक्ता को कनक तिवारी के स्थान पर एडवोकेट जनरल या छत्तीसगढ़ के रूप में तत्काल प्रभाव से नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किसको कैबिनेट का दर्जा और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एनएसए के रूप में पांच और वर्ष का कार्यकाल दिया गया है? तो किसे दिया गया है दोस्तों? तो जो एनएसए थे, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पहले थे उन्हें अजीत डोभाल, जिनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, तो उन्हें कैबिनेट का दर्जा भी इस बार ही दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? अजीत डोभाल। तो अजीत डोभाल को आप जानते होंगे, ये नीचे फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, यही है अजीत डोभाल एनएसए हैं। तो इनके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो अजीत डोभाल को कैबिनेट का दर्जा और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एनएसए के रूप में पांच और वर्ष का कार्यकाल दिया गया है। उन्हें दोस्तों राष्ट्रीय सुरक्षा डोमेन में अजीत डोभाल उनके योगदान की मान्यता में कैबिनेट की रैंक दी गई है। दोस्तों एनएसए के रूप में कैबिनेट का दर्जा और पांच वर्ष का कार्यकाल भी दिया गया है। दोस्तों नरेंद्र मोदी के बहुत नज़दीकी माने जाते हैं अजीत डोभाल, इसी कारण इनका कार्यकाल पांच वर्ष और बढ़ा दिया गया है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने आपकी बेटी योजना के तहत लड़कियों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता को बढ़ाया है? तो किस राज्य ने बढ़ाया दोस्तों? तो आपकी बेटी योजना चलती है, ये राजस्थान में चलती है। तो राजस्थान राज्य की सरकार ने लड़कियों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता को बढ़ा दिया है। कितना कर दिया है तो हम जानते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों राजस्थान। तो राजस्थान में आपकी बेटी योजना में कितनी राशि बढ़ाई है गहलोत सरकार ने, तो उसके बारे में देखते हैं। इससे पहले देख लेते हैं राजस्थान के बारे में। तो राजस्थान का गठन कब हुआ? तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? जयपुर इसकी राजधानी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। तो राज्यपाल कौन हो गए? कल्याण सिंह इसके वर्तमान राज्यपाल हो गए। अब जानते हैं दोस्तों आपकी बेटी योजना के बारे में। दोस्तों राजस्थान सरकार ने आपकी बेटी योजना के तहत जो स्कूली लड़कियां हैं उसको दी जाने वाली वित्तीय सहायता और चुनाव ड्यूटी के दौरान मरने वाले मतदान कर्मियों के परिवारों को पूर्व भुगतान में वृद्धि की है। दोस्तों आपकी बेटी योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे यानी बीपीएल परिवार की जो लड़कियां हैं या जिनके माता पिता दोनों की मृत्यु के कारण राज्य में वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, जिसमें दोस्तों कक्षा एक से आठ तक जो लड़कियां पढ़ रही हैं उनकी पढ़ाई करने वाली लड़कियों को ग्यारह सौ रुपये से बढ़ाकर इक्कीस सौ रुपये राशि कर दी गई है। पहले ग्यारह सौ रुपये छात्रवृत्ति मिलती थी, अब इसे बढ़ाकर इक्कीस सौ रुपये कर दिया है। तो कक्षा नौ से बारह तक की जो लड़कियां हैं वो पंद्रह सौ पहले थी, जिसको बढ़ाकर अब पच्चीस सौ रुपये कर दिया गया है, यानी हज़ार हज़ार रुपये इसमें राशि में बढ़ोतरी की गई है। ये राज्य सरकार का बहुत ही सराहनीय कदम है। दोस्तों इसी तरह सरकार ने चुनाव ड्यूटी में मारे गए एक अधिकारी के परिजनों को पंद्रह लाख रुपए से बढ़ाकर बीस लाख रुपए तक का अनुग्रह प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, वित्तीय साक्षरता सप्ताह कब मनाया जाएगा? तो वित्तीय साक्षरता सप्ताह की शुरुआत दोस्तों हो चुकी है। यह दोस्तों तीन से सात जून तक मनाया जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन से सात जून। तो ये कौन मनाएगा? तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के द्वारा मनाया जाएगा। तो फोटो में आपको आरबीआई का लोगो दिखाई दे रहा है। तो ये आरबीआई का मुख्यालय है जो मुंबई में स्थित है। इसके बारे में जानते हैं दोस्तों, आरबीआई की स्थापना कब हुई? तो एक अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। इसके गवर्नर कौन है? तो इसके गवर्नर दोस्तों हैं शक्तिकांत दास, इसके वर्तमान गवर्नर हैं। तो मुख्यालय दोस्तों आपको अभी बताया कि इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। अब इस सप्ताह के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो वित्तीय साक्षरता सप्ताह है 2019 दोस्तों, ये तीन से सात जून तक है। किसान के विषय पर और औपचारिक बैंकिंग प्रणाली का एक हिस्सा होने से उनके लाभ पर केंद्रित मनाया जाएगा। दोस्तों वित्तीय साक्षरता सप्ताह एक केंद्रित अभियान के माध्यम से के लिए वित्त एक आवश्यक समर्थक है। अतः आरबीआई सक्रिय रूप से ऐसी नीतियां बनाने में शामिल हैं जो कृषक समुदाय के लिए ऋण के प्रवाह को बढ़ाती हैं। तो किसानों के लिए यह वित्तीय साक्षरता सप्ताह की शुरुआत की गई है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसकी शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य की सरकार ने अपनी योजना रायतु बंधु योजना को विस्तारित किया है? तो रायतु बंधु जो योजना है ये तेलंगाना सरकार की है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तेलंगाना सरकार, जिसमें हाल ही में चंद्रशेखर की सरकार दोबारा बनती है, इसमें विस्तार कर दिया गया है। तो रायतु बंधु योजना क्या है इसके बारे में जानते हैं। तो तेलंगाना के बारे में हमने आपको ऊपर बता दिया था, तो तेलंगाना के बारे में एक बार आप फिर रिपीट कर लेना। तो आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए कि तेलंगाना के वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं वह कौन है, तो तेलंगाना का गठन कब हुआ, तेलंगाना गठन दिवस हाल ही में मनाया गया है। तो आप हमें नीचे कमेंट करके इतनी जानकारी आप बताइए। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों इसके क्वेश्चन के बारे में जानकारी। तो तेलंगाना सरकार ने दोस्तों दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए जो रायतु बंधु योजना है उसका विस्तार करने के लिए अधिसूचना जारी की है। तो इसकी राशि को दोस्तों चार हज़ार रुपये पहले थी, जिसे अब बढ़ाकर एक हज़ार रुपये बढ़ाकर पाँच हज़ार रुपये तक कर दिया गया है। दोस्तों रायतु बंधु योजना तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की योजना है। तो इसका उद्देश्य किसानों को सीधे उनकी फसलों को वापस करने के लिए जो आय सहायता प्राप्त करना है, ये इसका प्रमुख उद्देश्य है। दोस्तों किसानों की जो फसल बोते हैं उससे पहले बीज, उर्वरक यानी खाद, कीटनाशक, श्रम और अन्य दायर संचालन जैसे आदानों की खरीद की दिशा में प्रत्येक किसान को प्रति एकड़ चार हजार रुपये के अनुदान के माध्यम से कृषि और बागवानी फसलों के लिए प्रारंभिक निवेश सहायता प्रदान करने वाली योजना को अब प्रति सत्र प्रति किसान चार हजार रुपये से पाँच हजार रुपये प्रति एकड़ तक बढ़ाया गया है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो आज का जो आखिरी क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, तो वह देख लेते हैं दोस्तों कि हाल ही में कवीन हरीश का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो हाल ही में दोस्तों ये राजस्थान के हैं, तो राजस्थान के जैसलमेर के हैं। तो कवीन हरीश है, इनका निधन हो गया है। ये बहुत ही प्रसिद्ध लोक नर्तक हैं। तो इसका राइट क्या हो जाएगा? लोक नर्तक हैं कविन हरीश। तो इनके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो ये फोटो में आपको कविन हरीश दिखाई दे रहे हैं। ये आपको कविन हरीश है जिनका हाल ही में सड़क सड़क दुर्घटना में हाल ही में इसकी निधन हो गया है। तो ये लोक नर्तक हैं, तो इनके बारे में जानते हैं दोस्तों। ये बहुत ही प्रसिद्ध कलाकार हैं। कविन हरीश का दोस्तों रविवार को सुबह सड़क हादसे में राजस्थान के जोधपुर में इनकी मृत्यु हो गई। तो जोधपुर के पास हुए एक हादसे में कविन हरीश के साथ तीन अन्य लोक कलाकारों की भी जान चली गई है। दोस्तों इनका जीवन है वो लोक कला को हमेशा समर्पित रहा है। ये बहुत ही गरीब परिवार से था, इन्होंने बहुत ही ऊंचाइयां हासिल की हैं। तो कविन हरीश का लोक नृत्य देखने के लिए दोस्तों बड़ी संख्या में पर्यटक जैसलमेर आते थे। उनके नृत्य के कुछ फिल्मों में भी शामिल किया गया है। दोस्तों वह राजस्थानी लोक नृत्य चक्री, भवई, तराजू, घूमर, चरी और कालबेलिया, तेरहताली शैलियों में नृत्य करते थे। देश विदेश में उन्होंने कई पुरस्कार भी जीते हैं। तो अपनी लोक कला के दम पर उन्होंने गरीबी को चुनौती दी और लोक कलाओं वाले उनके कार्यक्रम को बहुत ही प्रसिद्ध होते थे। तो ये जानकारी दोस्तों हरीश कविन के बारे में। अब एक क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए छोड़कर जा रहा हूं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। नीचे कमेंट करके हमें बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों हाल ही में भारत सरकार ने किस नए मंत्रालय का गठन किया है? तो किस नए मंत्रालय का गठन किया है? ऑप्शन है जैविक मंत्रालय, गंगा मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय या गौ मंत्रालय। तो इन चारों में से जो भी राइट आंसर होगा वह आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर कर दें। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुंच चुके। धन्यवाद दोस्तों।